दे न पाए हम। अवगुणों से हम भरे हैं, गुण बहुत है कम। अवगुणों से हम भरे हैं, गुण बहुत है कम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। होता है ज्योति बिना जैसे दिया बेनू, जैसे दिया बेनू। हो फिरती
हम थी लाशें जिंदगी से दूर, जिंदगी से दूर। होता है ज्योति बिना जैसे दिया बेनू,
जैसे दिया बेनू। चलती फिरती हम थी लाश जिंदगी से दूर, जिंदगी से दूर। ज्ञान दे कर जान
डाली, कर दिया करम। ज्ञान देकर जान डाली,
कर दिया करम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। तन था मैला मन था मैला, थी नजर मैली, थी नजर मैली। तन था मैला मन था मैला, थी नजर मैली, थी नजर मली हो गई जीवन की चादर इस कदर मली, इस कदर मली हो गई जीवन की चादर इस कदर मली, इस कदर मली। आज चमके इस तरह जैसे कोई पूनम।
आज चमके इस तरह जैसे कोई पूनम।
बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम।
ये खुराकें ये पोशाकें
और ये सिंहासन, और ये सिंहासन, ये खुराकें ये पोशाक और ये सिंहासन, और ये सिंहासन, हम कहाँ थे इसके काबिल। ऐ मेरे भगवन, ऐ मेरे भगवन, हम कहाँ थे इसके काबिल। ऐ मेरे भगवन, ऐ मेरे गुरुवर, जो मिला है तेरी रहमत से मिला सनम। जो मिला तेरी रहमत से मिला सनम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम।
हस्ती को अपनी यूँ न हम फूले, यूँ न हम फूले, भूल और क्या हो गए, ये न हम भूले, ये न हम भूले, क्या थे और क्या हो गए, ये न हम भूले, ये न हम भूले, बूंद आखिर बूंद है, एहसास हो हरदम, बूंद आखिर बूंद है, एहसास हो हरदम, बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम, बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम।
अवगुणों
से हम भरे हैं, गुण बहुत है कम, बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम, बदला तेरी रहमतों का दे न पाए हम। संसार में क्या क्या आता है देखो, सबके जीवन में। कैसा जीवन श्वेता का कैसा था बीमारी, कैसे सब कहाँ चली गई, सब कैसे हो गया। ये तो है, ये सब ज्ञान में रह के चक्षु खुले रहते हैं। अरे ढांढस रहता है, धीरज रहता है कि सब कुछ है, परिस्थिति है, ये एक स्थिति, एक ड्रामा है।
वास्तविक सत्य नहीं है। ये समय भी नहीं रहेगा, बदल जाता है। बदलाव बदलाव बदलाव, हर स्थिति में आप अपने में खड़े रहें। पानी में लहरें कितनी आ रही, अरे इतनी भारी लहर समुद्र में आती है, आप पैर जमा के खड़े रहिए, आएगी जाएगी। ऐसे ज्ञान के द्वारा हम अपने मन को थामे रहते हैं, संभाले रहते हैं, शांत करते रहते हैं, तो आराम रहता है। नहीं तो मन के कहने में लहराई आंखों से बस डरा गए, बह गए, उसी के साथ कितनी देर डूबे रहे, बह के पता नहीं कहाँ चले गए। कितनी कल्पनाएं गलत गलत करके अपने को खर्च कर डाला, सारी शक्ति बेकार कर दी। हर एक के जीवन में वो ऐसे आता रहता है, चला जाता है, फिर जैसे का तैसा, ज्यों का त्यों, और मजबूत होके खड़ा होता है, परिस्थितियों से <coughs> मजबूत बनता है। फिर अपनी परिस्थिति से दूसरे को समझ के उसके काम आ सकता है। अपने से ही दूसरे को काम आता है मनुष्य, जब तक अपने में ना आए दूसरे के काम नहीं समझ पाता है। नित्य अभ्यास ही तो हम लोग का है। हम लोग का अब वो थोड़ी है कि हम उसी में मिल के रोने धोने लगे, चिंता करने लगे, गलत संकल्प बनाने लगे। खुश रहो हर हाल में, मन के कहने से उदासी न ला के वैराग जरूर लो। वैराग मतलब मन को हटाना। वैराग मतलब द्वेष नहीं, छोड़ना नहीं है, छूटता कुछ नहीं, जान लेता है इसमें नहीं है, मेरे अंदर ही सब कुछ है। तेरे अंदर माल खजाना ना जाए ढूंढन देश बेगाना। मेरे अंदर का माल खजाना कौन ले जा सकता है? ये ज्ञान ऐसी चीज है, ये ऐसी चीज है अनुभव के कोई नहीं ले सकता इसको, कोई नहीं छीन सकता है। ज्ञान धन है। आत्म ज्ञान बिना ममत न कटे मन का, मन की ममता नहीं कटती है। मेरा मेरा बना के कहाँ, मेरा कहते धोखा है, हम कहाँ धोखा मानते। कौन साथी है वो जो साथ में था पहले भी, गर्भ में भी था, बाहर भी था, वह थे, देखने में ये आ रहे थे बाहर, लेकिन वही था, वही बाहर भी था सब रूपों में। कोई न हो तब भी वो है, वो शक्ति तो है, शरीर नहीं है लेकिन शक्ति है। थोड़ा विचार, गाफिल विचार मन में, हरि नाम क्यों बिसारा। सुनता नहीं बजे है सरकाल का नगाड़ा। हरि नाम ना बिसारो, हरि नाम ही साथ जाएगा।
अभी से देखो यहाँ से वहाँ बदलने में कितना बेकार का सामान हटा दिया जाता है, कितना ले जा सकते हो। ऐसे जाते समय कुछ साथ में नहीं जाता, शरीर छोड़ के जाना है। शरीर ही मोटा है, भारी है, ये साथ में नहीं जा सकता, इसको छोड़ना पड़ेगा। आप जाएंगे, शरीर नहीं जाएगा। सूक्ष्म शरीर अपने साथ ले जाते, सूक्ष्म का भी यही वो कर दे और कारण को भी यही मिटा दे तो आप आजाद हैं, समाये पड़े हैं, ना आए हैं ना जाए। बिखेरते चलो, क्या चीज ले जाए, सार्थक क्या चीज है ले जाने में, वही राम नाम धन काम आएगा। राम नाम की ये बिल्कुल बरसों से कही जा रही, इसलिए हम इस पे ध्यान नहीं देते। नया सुने तो ना होगा, वो बरसों से यही कथा पुरातन सनातन पुरातन से आत्मा और परमात्मा बताया जा रहा है। अनुभव में कब हुआ, कहाँ हुआ है? कभी मन को बनाया ही नहीं, मन मानी करते हुए आगे भला बुरा जो दिखाए इंद्रियों से वही मानते हुए राग द्वेष में जीवन गंवा दिया। मेरा तेरा स्वांग को सच माना, बन गया देह में दीवाना। देह में, देह की प्रतिष्ठा में, देह के खान पान में, देह के स्वार्थ पूरा करने में अपना समय गुजार दिया। अपनी देह और अपनों की देह के लिए देह का ही श्रृंगार में लगा रहा, मन का श्रृंगार किया ही नहीं, अंतःकरण शुद्ध किया ही नहीं। इसी के लिए अंतःकरण शुद्ध कर लेता है, बाहर की बातों से अंतःकरण शुद्ध करता है और आपको अंदर ही आराम है, वही आपका साथी है, वही आपकी जगह है रहने की। बाहर आप टिक नहीं पाते, बाहर टिकाऊ नहीं है। आनंद आपका, आपका विषय टिकाऊ नहीं, जिस विषय पे अभी आपको आनंद में वो विषय हट सकता है, फिर वही विषय आपको अच्छा भी नहीं लगेगा। जो अभी तक अच्छा लग रहा था वह थोड़े दिन बाद अच्छा ही नहीं लगेगा, क्यों उसमें है नहीं। भूल से आप इतना समय बिताया उसमें, उसमें है था ही नहीं, पहले से नहीं था। काम लेते लेकिन उसमें आनंद खोजने की कोशिश न करो, करके भीतर ही ये टिकाऊ नहीं, बदलने वाला है। <clears throat> शरीर भी बदलने वाला है, न जवानी में टिको, न बचपने में, न जवानी में, न बुढ़ापे में, किसी में मन न टिका के आत्मा में टिको।
मैं आत्म स्वरूप हूँ, सब सर्वत्र परमात्मा स्वरूप है। अपने अंदर ही सच्चिदा सच्चित आनंद का अनुभव करो। नित्य अभ्यास, पल पल अभ्यास भूले, गाफिल हुए, दुख व्यापने लगेगा। चिंता शोक सब आके घेर लेंगे, उदासी आएगी। आनंद स्रोत बह रहा पर तू उदास है, अचरज है जल में रह के मछली को प्यास है। कल्प वृक्ष आपके पास है, अच्छा अच्छा संकल्प करो। कल्प वृक्ष की पूजा की जाती है, अच्छा अच्छा विचार करो। मन मंदिर में दर्शन कर ले उस प्राणों के प्राण का। ना ये तेरा ना ये मेरा, शरीर तेरा मेरा नहीं है, भगवान का मंदिर है, मंदिर है भगवान का। हाँ पढ़ो। व्यर्थ के चिंतन से हटो, अब इस क्षण का आनंद लो, आगे की बात न सोचो। इस क्षण में खो जाओ, डूब जाओ, भूल जाओ बाहर की सब बात। ये अपना है, ये क्षण अपना है, अपने हाथ में। भूलता नहीं, उसे भुलाने के लिए ही उसी की कृपा चाहिए। डॉक्टर की कृपा होती है तो वो कैसा किसको बुलाता है, सुंघाने वाले को बेहोशी सुंघाता है, फिर आपका ऑपरेशन कर देता है, तब जड़ से बीमारी निकाल देता है, स्वस्थ कर देता है। लेकिन बात तब तक उसी की माननी पड़ती है, बाद में भी जा जा के दिखाते रहते हैं, उसी की बात पे भरोसा करते हैं। तो अपना इलाज ठीक होने का इलाज करा रहे हैं, उसमें तन मन धन देना है। ऐसे ही इस ज्ञान में हमें तन मन धन लगाना है, समय देना है, चाहे जितनी देर हो रही है, हम बैठे रहते हैं, डॉक्टर का इंतजार करते रहते हैं। ये भी तो इलाज है। घर हो रहा है, लोग गए हैं दिखाने गए हैं, अभी नंबर ही नहीं आ रहा तो भाग थोड़ी आते, बैठे रहते। दूसरे दिन जाओगे तो भी वही होगा।
कहो आज नहीं कल चले जाएँगे, कल भी वैसा ही होगा, परसों भी वैसा ही होगा। तो आज करो ना, आज अपना समय ना खराब करो, सत्संग करो, सेवा करो, सुमरन करो। सत्संग के द्वारा गृहस्थ में भी सेवा भाव होगा, सत्संग के द्वारा हर जगह सेवा भाव होगा। और सत्संग नहीं करेंगे तो सब में कर्ता भाव होगा, अपने को भी कर्ता मानेंगे, दूसरे को भी कर्ता मानेंगे। और सत्संग में होंगे तो वो उसको कर्ता मानेंगे, ना अपने को कर्ता मानेंगे ना उसको। प्रारब्ध का खेल है, ईश्वरी करा रहा है, उसकी कृपा को समझेंगे, उसकी महिमा को जानेंगे। संग चाहिए। बहुत दिन से ये लोग कहीं गए नहीं, बंद गए जैसे क्या करें, वह संसार में है ही है बंधा जैसे, अब कौन देखेगा, चले जाएं तो कौन देखे। संगति चाहिए, बदलाव चाहिए, माहौल बदलना चाहिए। रेखा आ जाए, हम्म, गुड्डी भी आ जाए, थोड़ा बदलेगा, बदला हुआ माहौल अच्छा लगता है। हाँ, भजन वाला।
वो व्याघ कह रहा है आगे, व्याघ कल के आगे कह रहा है,
हाँ हाँ, अच्छा,
हे द्विजवर, आपको आश्चर्य हो रहा था कि जंगल में चिड़िया का जलना उस स्त्री को कैसे मालूम हुआ, फिर उससे भी अधिक
आपके आपके बहुत अच्छा रहेगा। तुम घर में रहोगे, सेवा करोगे। <laughs> घर में रहे तभी तो सेवा करेगा, घर में न रहे तो सेवा कैसे करे। तो आपके घर में रहेंगे, उन लोग को भी अच्छा लगेगा कि भाभी साथ में है। <laughs> वो रिश्ता तो बहुत है, अब भैया भाभी साथ में <laughs> अच्छा लगता है, थोड़ा मीठा लगता है। हाँ।
फिर उससे भी अधिक आश्चर्य तब हुआ <clears throat> जब
भाभी का सुख लेंगे। <laughs> देखो कैसी बातें, कभी हटाया जाता है, कभी क्या किया जाता है।
हाँ जो हमारे मन में हम बोल देते हैं, फिर अब तुम हम सुनाओ तो हम सुने।
हाँ और क्या? तब तो सुना ही पड़ेगा, ना सुना ही नहीं पड़ेगा।
हाँ, सच में सुनाई नहीं देगा।
आश्चर्य तब हुआ जब आपकी भेंट मुझसे हुई। परंतु ये तो मामूली बातें हैं। मैं पहले ऊपर कह चुका हूँ, तब से मनुष्य जो चाहे प्राप्त कर सकता। <clears throat> हे द्विश्रेष्ठ, इंद्रियों के संयम, सत्य पालन और आत्मदान करने से मनुष्य अनायास ही परम पद को प्राप्त कर लेता है। ब्राह्मण, हे व्रतशील, इंद्रियाँ क्या हैं? उनका दामन, दमन किस प्रकार करना चाहिए? दमन का फल क्या है और वह फल मनुष्य किस प्रकार पाता है? इन सबको तत्वों के द्वारा मैं जानना चाहता हूँ, कृपा कर मुझसे कहिए। व्याघ, हे ब्राह्मण, किसी भी वस्तु का ज्ञान प्राप्त करने के लिए पहले मनुष्य का मन उधर झुकता है। उस वस्तु का ज्ञान हो जाने पर मनुष्य उसे पाने की इच्छा करता है और न मिलने पर उसे क्रोध आता है। इच्छित वस्तु को प्राप्त करने के लिए
ये कौन ब्राह्मण है?
ये ब्राह्मण वो जिसे बैठा था, जिसे देखा तो औरत आई तो गुस्सा आया, चिड़िया जल के गिर गई।
अच्छा। हम्म
तो फिर उसने कहा आप व्याघ के पास जाइए। व्याघ ने पहचान लिया कि वहां से आए हो, तो उसको आश्चर्य हुआ।
हम्म। हाँ तो वो ये जो जो गया था वो है?
हाँ, तो गया था वो।
अच्छा उसको समझा रहे हैं।
हाँ
तो गृहस्थ लोग।
जी।
अच्छा। हम्म
अब व्याघ जो है ब्राह्मण को ये बता रहा है कि इंद्रियां क्या हैं और इंद्रियों के दमन का फल क्या होता है, ये सब
हम्म। अब आए अब बुद्धि आई यहाँ ठहर अब बुद्धि यहाँ लौटी।
आए। तो अब यहां से पढ़ते हैं। ब्राह्मण, हे व्रतशील, इंद्रियां क्या हैं, उनका दमन किस प्रकार करना चाहिए, दमन का फल क्या है और वह फल मनुष्य किस प्रकार पाता है, इन सब के तत्वों को मैं जानना चाहता हूं, कृपा कर मुझसे कहिए। ये प्रश्न किया। अब व्याघ कह रहा है, हे ब्राह्मण, किसी भी वस्तु का ज्ञान प्राप्त करने के लिए पहले मनुष्य का मन उधर जाता है, झुकता है। उस वस्तु का ज्ञान हो जाने पर मनुष्य उसे पाने की इच्छा करता है और न मिलने पर उसे क्रोध आता है।
इच्छित वस्तु को प्राप्त करने के लिए यह यत्न और महान कर्म प्रारंभ करता है और जिस रूप तथा गंध की उसे इच्छा होती है उसका अभ्यास और सेवन करता है, तब उन चीजों के ऊपर उसका प्रेम होता है। जो चीजें उससे विरुद्ध होती है उनसे द्वेष होता है। वस्तु की प्राप्ति होने पर लोभ होता है और लोभ से मोह होता है। जब मनुष्य लोभ, मोह और राग द्वेष के वशीभूत हो जाता है तब उसकी बुद्धि धर्म से हटकर पाप में फंस जाती। मतलब पहले मन उधर जाता है, फिर मन उस वस्तु का ज्ञान प्राप्त करता है कैसी चीज है, फिर
महत्व महत्व बताता है, महत्व से उसको फिर पाने की इच्छा पैदा होती है।
हाँ, पाने की इच्छा पैदा होती है।
ऐसे इसका भी महत्व बड़ा है, प्रेम नहीं है, प्रभु का महत्व बढ़ाया गया, सत्संग में आके गुरु का महत्व बढ़ाया गया, तो फिर उससे किसी को तो होता है और किसी को नहीं होता है तो उसको महत्व बढ़ा के कराया जाता है। जैसे रुपए का महत्व बढ़ाया जाता है कि रुपया मिलेगा तब ऐसी ये चीज़ खरीद लेंगे, वो खरीद लेंगे, ऐसा कर लेंगे, वैसा महत्व बढ़ाया गया तभी तो बच्चे कमाने की सोचते हैं। पढ़ाई का महत्व बताया जाता है तब पढ़ाई की ओर, जब उन्हें ज्ञान हो जाता है पढ़ाई का तब उनकी रुचि होती है। पहले छोटे बच्चे पढ़ने में बहुत परेशान करते हैं, फिर उनको बड़े होते हैं महत्व हो जाता है तो कहेंगे कि अब, अब पिताजी नहीं पढ़ा पा रहे हैं, पैसा नहीं है, तो हम ट्यूशन करके पढ़ेंगे, पढ़ेंगे ज़रूर, क्योंकि हमको इससे ये लाभ होगा। अभी तो देन करना ही करना है, अभी तो सिर्फ करना ही करना, बाद में उसका फायदा होता है जब पूरा हो जाता है। तो ऐसे ही ज्ञान सत्संग का है, अभी तो करना ही करना, करना ही करना, बाद में इसका बहुत फायदे दिखाई देते हैं। अब गुरुजी ने करवाया तो अब गुरुजी कहाँ हैं यहाँ, फायदे तो हम उठा रहे हैं ना, उसका लाभ तो हम उठा रहे हैं जो उन्होंने हमें ऐसा मजबूत बनाया हर जगह अकेले आने जाने का। नहीं तो किसको सब पास इतना टाइम है कि हमें साथ लेके जाए, हमारे साथ जाए, बैठा दे, कर दे वहाँ तक जहाँ तक उचित है, जहाँ तक थोड़ा सा है वो रहता है, बाकी तो फिर मजबूत आपको बनना है। नहीं तो एक ही काम में दो जने लगे, कई जने लगे, नहीं तो काम यहाँ बैठा दिया उधर उतार लिया। कितना गुरुजी यही बोले कि इतना टाइम काहे बर्बाद करो, उतनी देर में वो काम करेगा अपना। और आज समय की ऐसा ही, आज किसी के पास समय नहीं, किसी के पास समय नहीं। समय बचाने के लिए वो पैसा ज़्यादा खर्च कर देते हैं, समय को बचाते हैं। तो इतने समय में तो हम इतना कमा लेंगे।
समय की कीमत मानते, समय की वजह से तो वो चालान देने को तैयार हो जाते थे। चौराहा पार कर जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा तो देना पड़ेगा और हमें अभी बड़ा ज़रूरी काम है, पार कर दें। लेकिन ये सही नहीं है, क्यों अभी जरा सा कुछ हो जाए तो फिर फिर वहाँ कितनी देर लग जाएगी। जैसा छू भी जाए, जरा सा गाड़ी छू जाए तो कौन कोई ऐसे मिल गए आपका घंटों समय बर्बाद कर देंगे, जब आपका कोई दोष नहीं होगा, ना उनका नुकसान हुआ ना तुम्हारा हुआ, फिर भी वो टाइम लगाएंगे। तो इससे अच्छा है कि घर से निकलते समय ज़रूर जल्दी करो, टाइम से निकलो। जब जानते हो रस होगा, ये होगा, हमें जल्दी पहुंचना है तो थोड़ा थोड़ा और टाइम रख के चलो। लेकिन चलते समय तो हमें बिल्कुल कायदे से चलना है, मन बैलेंस करके चलना, धीरज में चलना, उस समय जल्दी न करो। अभी जैसे सत्संग में करना, जल्दी करना, उम्र का भरोसा नहीं, लेकिन अब मिलने में धीरज करो, मिलने में न सोचो जल्दी मिल जाए, करने में जल्दी करो। मिलने में तो टाइम एक साल तो एक क्लास में लगेगा ही लगेगा। और हम चाहते चले कम मिले ज़्यादा, ऐसा थोड़ी। हम चलने में तो करते नहीं जल्दी, मिलने में चाहते अभी मिल जाए, कुछ ऐसा कर दो हो जाए, ऐसा ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं हो सकता। अगर उसके बस में है तो सारे संसार को करना है, उस संसार से उसकी प्रीत है, कर्म कटवाता है, आपको अनुभव देता है। कब तक आप उसके आश्रय रहेंगे, दूसरे के आश्रय? खुद अनुभव करके आगे बढ़ो, चाहे गिरो चाहे पड़ो, बच्चा गिरे चाहे पड़े, बार बार उठा के फिर चलाया जाता, फिर चलाया, गिरते पड़ते एक दिन ताकत आ जाती, छोड़ा जाता है उसे, उसी में मजबूती आती है, बलवान बनता है, खुद संभालता है।
तब उसकी बुद्धि धर्म से हटकर पाप में फंस जाती। राग द्वेष से प्रेरित होकर वह तीन प्रकार का अधर्म करता है।
वह पाप की बात सोचता है, पाप की बात कहता है और पाप कर्म करता है। सोचता है, कहता है और करता है पाप ही की बात। पाप कर्म करता हुआ मनुष्य इस लोक में दुख पाता है, अब परलोक में नष्ट हो जाता है। जो पापात्मा है उनकी यही दशा होती है। अब धर्म से जो लाभ होते हैं उनको सुनो। जो मनुष्य अपनी बुद्धि से इन दोषों को पहले ही देखकर सुख दुख दोनों में उचित आचरण करने में कुशल हैं, साधु जनों की सेवा करते हैं, उनकी बुद्धि अच्छा कार्य करने से धर्म में प्रवृत्त होती है। बाहर और भीतर के कर्म करने के जो साधन हैं उनको इंद्रियाँ कहते हैं। बाहर और भीतर के कर्म करने के जो साधन हैं उनको इंद्रियाँ कहते हैं।
ये साधन है ना इंद्रिय।
इसका मतलब जो अंदर सोचते हैं विषय पाने के लिए वो भी कर्म ही हो गया इंद्रियों के लिए।
हम्म, कर्तापन,
ये कह रहा है ये यहाँ ये कह रहा है बाहर और भीतर के कर्म, भीतर के कर्म यहाँ क्या है?
भीतर, भीतर भी तो है सोच, इंद्रियों के द्वारा देखा ही हुआ तो अंदर जाता है।
सोच भी कर्म ही हुआ।
गुरु क्या दिखाता है? उल्टा दिखाता है। इंद्रियाँ ही आंख से दूसरा देखती हैं, गुरु कहता है नहीं उधर भगवान है, शरीर दिखाई दे रहा है, इंद्रियों से ये अनेकता दिखाई दे रही, अंदर की आंख से एकता है, वो अंदर विचार को पलटता है। इंद्रियों से तो यहाँ बाहर जो देखा वही इंद्रिय का देखा हुआ ही तो मन लिए जा रहा है, उसी की बात मान के। दूसरा दूसरा देखो, एक बार अभी हम जो कह रहे थे इन लोग से, एक बार सब हटाया जाता है, फिर गृहस्थ कराया जाता है। फिर ऐसा सोचो बस अभी ब्याह के आए हैं, नंदे आई हैं, हमें सेवा करनी है। <laughs> देखो फिर कैसा है, वो कराता है फिर, तब प्रेम सत, सच्चा प्रेम बढ़ेगा। स्वार्थ का जाता है, सच्चा प्रेम कराता है। गृहस्थ के लिए ही ज्ञान है, संसार में धर्म करने के लिए ज्ञान है। देह के जो धर्म मिले हैं वो हम सब, हम सब कर नहीं पाते थे, करते थे तो बाहर से करते थे, अंदर से जलते। अब अंदर महत्व से करेंगे, बाहर से थोड़ा कम भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं। प्रेम से।
उनके उठने के पहले हमें उठना है। अरे फिर बड़ा मज़ा है। <laughs> ऐसे करना है। कोई नहीं, स्वस्थता होगी, स्वस्थ होगा धर्म पालन से हमारे को ताकत बढ़ेगी। शुरू से ऐसा थोड़ी ना था, कोई बीमार थोड़ी ना आया था। तो धर्म अपधर्म करना है।
बाहर और भीतर के <clears throat> कर्म करने के जो साधन हैं उनको इंद्रियाँ कहते हैं। उन्हें असत विषयों से हटाकर सद विषयों में लगाना ही उनका निग्रह करना। उन्हें असत विषयों से हटाकर सत विषयों में लगाना ही उनका निग्रह करना, और इस निग्रह का फल है परम पद की प्राप्ति।
इंद्रिय निग्रह, इंद्रियों को मोड़ना, सोच को भी अपने बदलना, यही निग्रह। जो नाम रूप दिखाता है, ऐसा दिखा, अच्छा बुरा दिखाता है, उसको बदलना ही तो निग्रह होता है। इच्छा पूरी हुई तो आपकी तृष्णा बढ़ जाएगी, पूरी हो जाए तो तृष्णा बढ़ती जाती है। अपने से देखो ना। अभी ये मैचिंग वाला जो हो गया ये बड़ा, नहीं तो कितने हैं, कितने पेटीकोट, कितनी साड़ियाँ, किसके सबके काम आए। मैचिंग मैचिंग मैचिंग, इतने सब कार्डिगन होते थे कि का, काम तो दो से चल सकता है, लेकिन मैचिंग मैचिंग में रखो इतने सारे। शरीर ढकने के लिए, जाड़ा जाने के लिए तो बहुत तृष्णाएँ नहीं है, फिर तृष्णा इच्छा भगवान पूरी करता जाए। कभी तृप्त होके दिखा दो, कभी कह दो बस अब नहीं चाहिए, अभी हमने ये चाहा था हमें मिल गया, अब हमें नहीं चाहिए। दूसरी चाह पैदा कर देगा, ये अपने में ही देखो तो समझ में आ जाएगा। फिर जागरूक होते जाओगे कि अरे इससे कभी तृप्ति नहीं होगी। तो इच्छा को कर्तव्य कर्म करो, हो गया तो ठीक है, नहीं तो मोड़ लो, इसमें भलाई, जो मिला उसमें भलाई, जो हो रहा है उसमें भलाई, बताया समझाया, फिर जो हो रहा है उसमें भलाई, उसमें भलाई, उसमें भलाई, ऐसा करके अपना शांत हो जाओ।
हे ब्राह्मण देव, दया परम धर्म है, क्षमा बहुत बड़ा बल है, आत्मा का ज्ञान ही परम ज्ञान है।
जो आपके पास है, दया क्षमा सब आपके पास, उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, मन नहीं करने दे रहा, अज्ञान।
आत्मा का ज्ञान ही परम ज्ञान है और सत्य से बढ़कर कल्याण का कोई साधन है नहीं। और सत्य से बढ़कर कल्याण का कोई साधन है नहीं। जो अपना सब काम बिना किसी आशा के बंधन रहित होकर करता है और अपना सब कुछ त्याग रूप यज्ञ में हवन कर देता है, वही त्यागी है, वही बुद्धिमान है। इस प्रकार व्याध ने बहुत से धर्म बताकर कहा, हे द्विज श्रेष्ठ, अब अमली तौर पर मैं जिसका धर्म का आचरण करता हूँ, उससे मैंने जो सिद्धि पाई है वह स्वयं चलकर देख लीजिए। उठिए, शीघ्र घर में अंदर चलकर मेरे माता पिता से भेंट कीजिए।
अच्छा हम्म।
अंदर जाकर ब्राह्मण ने व्याध के माता पिता को बैठे देखा। वे उजले साफ कपड़े पहने हुए। व्याध ने झुककर उनके चरणों में प्रणाम किया। तब दोनों ने आशीर्वाद देते हुए कहा, बेटा उठो, तुम्हारी धर्म तुम्हारी रक्षा करे। हम तुम्हारे विशुद्ध व्यवहार से बहुत प्रसन्न हैं। तुम सपूत हो, तुम्हारा अंतःकरण पवित्र है। तुमने इष्ट गति, ज्ञान, तप और सद्बुद्धि को प्राप्त किया है। तुम जितेंद्रिय हो। इस प्रकार मन, वाणी और शरीर से माता पिता की निष्काम सेवा करते देख तुम पर तुम्हारे पितामह और पितामह की बहुत भी बहुत प्रसन्न हैं। बेटा, परमात्मा तुम्हारी आयु बढ़ावे और तुम सदा सुखी रहो।
कितना आशीर्वाद मिल गया। क्या अपने को आशीर्वाद से क्या तुम्हारे पिता में वो सब बड़े प्रसन्न होंगे। ऐसा है गृहस्थ धर्म बहुत बढ़िया धर्म है, मगर निभ नहीं रहा है। यही कराने के लिए तो गुरु ने ज्ञान दिया, और क्या दिया, और क्या दिया? सब समझते तोड़ने के लिए दिया, जोड़ने के लिए दिया। जो बाहर से जुड़ा दिखता था, अंदर से मन से टूटा था, राग द्वेष था, बैर था, वो सब मिट जाएगा।
प्रेम आ जाएगा, स्वार्थ चला जाएगा, दया क्षमा जो आगे पीछे है सब कोई नहीं, उसका मतलब ही नहीं, सब भूल जाएगा। प्रेम ऐसी चीज है, निस्वार्थ प्रेम। रुचि देख के उसकी रुचि से काम करो, हम अपनी रुचि से उसको करते हैं, उसकी रुचि देखो, जिसके साथ कर रहे हो उसकी रुचि देखो। अपने से चाहते एक और एक और खा लो, तुम अपनी मनमान की पूरी करना चाह रहे हो, उसकी रुचि तो देखते ही नहीं, अपनी मनमानी हर समय कराते, उसकी रुचि देखो। हर किसी का यही है संसार में। हम समझते प्रेम कर रहे हैं, वो उसकी रुचि से चले वो तो खुद ही प्रेम में तुमको खींच लेगा।
फिर व्याघ के पिता ने ब्राह्मण से कहा, आप सारी विघ्न बाधाओं से रहित होकर यहाँ पधारे हैं ना? <clears throat> ब्राह्मण बोला, हाँ, मैं अब इन व्याघ के धर्मोपदेश से अपने को बाधाओं से रहित पाता हूँ। व्याघ, भगवान देखिए।
फिर से पढ़ो,
हाँ,
हमें समझ में ना आए तो फिर हमारा दिमाग कहीं इधर उधर रहे।
नहीं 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 नहीं, दोबारा पढ़ेंगे उसको। अंदर जाकर ब्राह्मण ने व्याघ के माता पिता को बैठे देखा। वे उजले साफ कपड़े पहने हुए थे।
देखो इधर ज्ञान पहले चल रहा वही उधर वो बोल रहा है, ये ज्ञान पहले चल रहा धर्म का, उधर वो बोल रहा है, ये गुरु जी का ज्ञान, सत्य ज्ञान यही।
व्याघ ने झुककर चरणों में प्रणाम किया। तब दोनों ने आशीर्वाद देते हुए कहा, बेटा उठो, धर्म तुम्हारी रक्षा करे, तो तुम्हारा अंतःकरण पवित्र है। ये सब पिताजी बोल रहे हैं, माता पिता। तुमने इतने इष्ट गति, ज्ञान, तप और सद्बुद्धि को प्राप्त किया है, तुम जितेंद्रिय हो।
इंद्रियों को जीतने वाले। हम्म।
इस प्रकार मन, वाणी और शरीर से माता पिता की निष्काम सेवा करते देख तुम पर हमारे, तुम्हारे पितामह और प्रपितामह भी बहुत प्रसन्न है। पुरजे भी बहुत प्रसन्न है। बेटा, परमात्मा तुम्हारी आयु बढ़ावे और तुम सदा सुखी रहो। फिर उन माता पिता ने व्याघ के साथ जो ब्राह्मण आया उससे पूछा, आप सारी विघ्न बाधाओं से रहित होकर यहाँ पधारे हैं ना?
हम्म।
तो ब्राह्मण ने कहा, हाँ, मैं अब इन व्याघ के धर्मोपदेश से अपने को बाधाओं से रहित पाता हूँ।
हम्म। हम्म।
व्याघ, अब व्याघ बोला, भगवान देखिए, ये जो मेरे माता पिता हैं यही मेरे सबसे बड़े देवता हैं। जो पूजा देवताओं की की जाती है वही मैं इन दोनों की करता हूँ। इन्हीं को परम पूज्य मानकर फल फूल आदि जो कुछ बनता है निवेदन करता हूँ। और जैसे भगवान को स्त्री पुत्र धन आदि सर्वस्व अर्पण कर दिया जाता है, वैसे ही मैंने इन्हीं की सेवा में अपना सब कुछ अर्पित कर दिया है।
अच्छा, अभी कहा जाता है नहीं, क्या कहा जाता है? माता पिता हैं वहाँ भगवान देखो, भगवान माता बना है, भगवान पिता बना है। अरे बेटा बेटी में भी कहा जाता है भगवान बना है बेटा बेटी। इनकी सेवा तुम जो कर्म करते हो बोझ से न करो, प्रेम से करो, चाहे जिसकी भी है। सब में भगवान देखो, भगवान तो है ही, शरीर धारण किए। गृहस्थ में ही कर्म को पूजा बनाने के लिए कहा जाता है, कर्म पूजा बनाओ। वो नहीं है कि हम भजन छोड़ के कहते हैं हम कर्म कर रहे हैं पूजा कर रहे हैं। अरे आसक्ति में मरे जा रहे हो, पूजा कर रहे हो, वहाँ लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, राग द्वेष कर रहे हो, पूजा कर रहे हो। ये धर्म नहीं है। धर्म है गुरु सिखाता है। रोज कहा जाता है जो भी हैं सब में भगवान देख के करो कि भगवान ही बना है सब, उसी का ये सब पसारा है। तरह तरह के रूप धरे, ये देखो इस रूप में भगवान है, इस रूप में भी भगवान है, इस रूप में भी भगवान है। भगवान ही है। पहले भगवत भाव डालो, फिर उसके प्रति काम करो, जैसा है वैसा, जैसा है बच्चे के पास जैसा वैसा करो, बच्चे के साथ, बड़ों के साथ कैसा वैसा करो, सबके साथ करो, लेकिन देखो भगवान, नाम रूप कर्म न देखो, भगवान देखे करो। वही तो निकला है सब। हम्म।
अरे कितने लोगों की संतान नहीं होती, जब तक भगवान ना चाहे तो संतान भी नहीं होती, और संतान भी भगवान ही बन के आती, इसीलिए।
कुछ नहीं होता।
भाग्य में न हो, बहुत ऐसा हो, आप भक्ति कर रहे हो तो आपकी पूर्ति के लिए वो भगवान खुद आ जाता है। एक तो अंश है, एक तो खुद आ जाता है।
पुत्र और पत्नी सहित मैं इनकी नित्य पूजा करता हूँ और हर बात में इनकी सुख सुविधा का ध्यान रखता हूँ। मेरे लिए तो यही साक्षात श्री नारायण है। हे द्विजराज, शास्त्र में माता पिता, अग्नि, आत्मा और अपने को परमार्थ का उपदेश करने वाला ये पाँच गुरु माने गए हैं। शास्त्र में माता, पिता, अग्नि, आत्मा और अपने को परमार्थ का उपदेश करने वाला ये पाँच गुरु माने गए हैं। जो मनुष्य सेवा करके इनको प्रसन्न रखता है, वह सदा सुखी रहता है। गृहस्थ आश्रम में रहने वालों का यही प्रधान धर्म है। आपने धर्म का त्याग कर दिया है। आप माता पिता से आज्ञा लिए बिना घर छोड़ आए हैं। वे बेचारे आपके वियोग में अंधे हो गए हैं। आपको ऐसा करना उचित नहीं था। अब आप यदि अपना कल्याण चाहते हैं तो शीघ्र से शीघ्र घर जाकर माता पिता को प्रसन्न कीजिए। यदि आपके माता पिता दुखी रहे तो आपका सब करा धरा व्यर्थ है। मेरी बात पर विश्वास कीजिए और मैं जो कुछ कहूँ वही कीजिए, क्योंकि मैं आपको वही बताऊँगा जिसमें आपका यथार्थ कल्याण समझूँगा। आप सब आप सब जल्दी अपने घर जाइए और आलस्य तथा लज्जा छोड़कर माता पिता को देवता समझकर उनकी सेवा कीजिए। इससे बढ़कर आपके लिए दूसरा धर्म नहीं। इतना सुनकर ब्राह्मण ने कहा, ओहो भाग्य, जो मैं यहाँ आया, आप जैसे धर्म कर्म बताने वाले लोग संसार में दुर्लभ हैं। इस प्रकार धर्म का उपदेश करने वाले हज़ारों में कोई एक होंगे। आपसे धर्मोपदेश सुनकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है। आपने मुझे नरक से बचा लिया। अब मैं अपने माता पिता की सेवा करूँगा। अब आ गए शांति पर। शांति देवी से यह सुंदर इतिहास सुनकर सुमति ने कहा, आपके मुख से धर्म की महिमा को सुनकर आश्चर्य होता है। शांति देवी बोली,
पहले भी शांति करती थी सबकी सेवा, वो सुमत कौन थी?
सुमति।
सुमति। पहले भी सेवा करती थी, दुखी रहती थी, अब ज्ञान के द्वारा करेंगे, अब शांति पाएँगे।
शांति देवी बोली, देखो सुमति, संसारी धर्म को ठीक निभाने से कैसी सहज रीति से अंतःकरण शुद्ध हो जाता है और अंतःकरण की शुद्धता से ही।
तुम भी अपना घर में धर्म करो, तुम उठ के चाय बना के दो। तुम धर्म नहीं करती, धर्म करो। वो करते हैं, तुम नहीं करती, तुम करो। उनका धर्म है तुम्हारी पालना करना, तुम्हारे सहयोग देना।
शांति देवी, देखो सुमति, संसारी धर्म को ठीक निभाने से कैसी सहज रीति से अंतःकरण शुद्ध हो जाता है और अंतःकरण की शुद्धि से हम कैसी सुगमता से परमार्थ पथ पर आगे बढ़ जाते हैं। लोक और परलोक दोनों ही सुखरूप हो जाते हैं। जो अपने धर्म पर तत्पर रहता है वह अज्ञान और अहंकार के अंधेरे से <clears throat> दूर होकर प्रकाश में पहुँच जाता है और स्वयं भी दूसरों को प्रकाश में ले जाने वाला बन जाता। हे बहन, धर्म के कारण ही मन, चित्त, बुद्धि, इंद्रियाँ और अंतःकरण में प्रकाश हो जाता। जो धर्म को अपना साथी बनाता है उसे यह साथी परम आनंद की प्राप्ति सहज ही में करा देता है। धर्मात्मा पुरुषों की बुद्धि, उनका अंतःकरण विशुद्ध, निर्मल, पवित्र, प्रकाशमय और बलवान होता है। धर्मात्मा पुरुषों की बुद्धि, उनका अंतःकरण विशुद्ध, निर्मल, पवित्र, प्रकाशमय और बलवान होता है। धर्मात्मा पुरुष के काम दुनिया में प्रायः ठीक होते हैं। इससे उनका चित्त सदा प्रसन्न रहता है और साथियों को भी प्रसन्न रखता है। धर्मात्मा में भूल भ्रम नहीं होते, वह सदा समाज समुचित होकर काम किया करते हैं। उनका जीवन सत्य, सेवा और प्रेम का स्रोत होता है।
धर्मात्मा मनुष्य स्त्री हो अथवा पुरुष, ज्ञान के प्रकाश से भरपूर होने के कारण तत्व ज्ञान को यथार्थ जानने और बताने वाले होते हैं। धर्मात्मा पुरुष ही इस लोक और परलोक में यथार्थ धनवान माने जाते हैं। धर्मात्मा मनुष्य का धर्म सदा जागृत, स्थायी और रक्षाकारी होता है। धर्मात्मा को ही शीघ्र अपने आत्मस्वरूप का यथार्थ अनुभव होता है। धर्मात्मा पुरुष को ही शीघ्र अपने आत्मस्वरूप का ज्ञान और यथार्थ अनुभव होता है। बहन सुमति, मैंने तुम्हें ये धर्म की बातें सुनाई। अब मैं तुम्हें यह बताऊँगी कि जो इस धर्म को छोड़ देते हैं, उन्हें कैसी हानि उठानी पड़ती है। धर्म त्याग से हानि, शांति देवी कह रही सुमति से। सुमति, तुम यह तो समझ ही गई होगी कि संसार में जो मनुष्य
अब मैं ये बिना सुने धर्म कैसे करते? धर्म तो पहले भी कर रहे थे, तो ये सुन के फिर धर्म करने की शक्ति मिलती। फल की इच्छा छोड़ के धर्म करना। हमने भगवान को प्रसन्न करने के लिए किया है, इसके अंदर भी भगवान है, प्रसन्न होगा।
सुमति
उसका मन न प्रसन्न होने दे तो हमें उससे मतलब नहीं है। अपना कर्म हमने किया है, प्रसन्नता तो पाना उसका अपना होता है। कैसे करते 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 पहले तो सोचेगा स्वार्थ बस कर रही है, कुछ ऐसे कर रही है, इसलिए कर रही है, उसलिए कर रही है। धीरे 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 जब करते ही रहेंगे तो फिर ठीक हो जाता है।
सुमति, तुम यह तो समझ ही गई होगी कि संसार में जो मनुष्य अपने धर्म का ठीक ठीक पालन करता है, उसका अंतःकरण बड़ी सरलता से शुद्ध हो जाता है।
अंतःकरण शुद्ध करने के लिए उसे कुछ करना नहीं पड़ता, सुगमता से शुद्ध हो जाता है। फिर वह सहज ही परमार्थ पथ पर आगे बढ़ जाता है। जो लोग धर्म मार्ग को छोड़कर मनमाना आचरण करने लगते हैं, उनके लिए आत्मा का स्वरूप उसी प्रकार छिप जाता है जैसे काले बादल छा जाने से सूर्यमंडल। कह रहा है जो लोग धर्म का रास्ता नहीं अपनाते, अधर्म पर चलते हैं, तो उनसे ज्ञान का रास्ता वैसे ही छिप जाता है जैसे कि काले बादल छा जाए तो सूरज नहीं दिखता।
हम्म, इच्छाओं का बादल है हमारी, उनसे सबके प्रति इच्छा जो है वही बादल की तरह आ जाती, धर्म भूल जाती। कर्म करके सेवा करके फिर उनसे हम कुछ चाहते हैं बदला, ये इच्छा बादल बन जाती। वो इच्छा हटा दो तो फिर रहेगा अच्छा, अच्छा रहेगा। फल की इच्छा, फल की इच्छा का त्याग ही कर्म करना बंधन का कारण नहीं है। फल की इच्छा बंधन का कारण, वो राग द्वेष लाती है, वही सारा विकार लाती है। कर्म करने के लिए तो देह बनाई है, उसमें तुमने फल लगा लिया, फल मिले। फल तो आनंद आपके अंदर है ही, आनंद का वृक्ष लगा है, उसमें सींचने के लिए ही तो बाहर से है। उसको अगर इच्छा पूरी कर लोगे तो वो आनंद कहाँ रहेगा, फिर विषयों में मन फंस लोगे। इच्छा पूरी ना हुई तो दुख, पूरी हो गई तो सुख, आनंद कहाँ मिलेगा। कर्तव्य करके आनंद पाना, कर्तव्य का फल नहीं चाहिए, फल भगवान पे छोड़ो। जिसने कर्तव्य बनाए हैं वो फल देगा, आनंद। प्राणी से न चाहो, इसके प्रति काम किया अब ये हमारे भी काम आए, हमने ऐसा किया ये अब हमारा भी ऐसा करे, बोला ये नहीं, हमने अपनी खुशी के लिए किया है, वो यही बदला हम लोग करते हैं ना, भगवान देगा उसका। भूल जाओ, कर्म करके किसी के साथ भी भूल जाओ, अच्छा करके। बुरा किया है तो उसे न करने की सोचो, बुरी सोच भी की है किसी के प्रति तो उसे न करने की सोचो, सोच भी अच्छी बनाओ।
सोच का बड़ा महत्व है। सोच के लिए ही हम सत्संग में आए हैं, सोच बदलने। सब चीज़ तो है, कर हो ही रहा है, सोच नहीं बदल रही। सोच बदल गई, हो गया भजन। हमारे विचार बदल गए, हो गया भजन। मन की तरंग मोड़ लो, बस हो गया भजन। मन की तरंग मोड़ लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। आया था तू कहाँ से और जाएगा कहाँ? आया था तू कहाँ से और जाएगा कहाँ? इतना ही मन विचार लो, बस हो गया भजन। इतना ही मन विचार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। ये महल माणिया न तेरे साथ जाएँगे। ये महल माणिया न तेरे साथ जाएँगे। विषयों से मन को मोड़ लो, बस हो गया भजन। विषयों से मन को मोड़ लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। नजरों में तेरी दोष है, दुनिया निहारता।
कोई बुरा बुरा कहे, कर दो उसे क्षमा। वाणी के स्वर सुधार लो, बस हो गया भजन। पहले जो ज्ञान मिल रहा है उसी को बुरा ना समझो समझो इसमें मेरा भला। उस शब्द को बुरा न मानो, उसे पी जाओ, फिर और सबके साथ हो जाएगा। कोई बुरा बुरा कहे, कर दो उसे क्षमा। वाणी के स्वर सुधार लो, बस हो गया भजन। वाणी के स्वर सुधार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। मन की तरंग मोड़ लो, बस हो गया भजन।
नजरों में तेरी दोष है।
दुनिया निहारता, नजरों में तेरी दोष है। दुनिया निहारता, समता का अंजन डाल लो, बस हो गया भजन। समता का अंजन डाल लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। मन की तरंग मोड़ लो, बस हो गया भजन। अनमोल ब्रह्मनंद को जो ढूंढना चाहो, अनमोल ब्रह्मानंद को जो ढूंढना चाहो, घट घट में हरि निहार लो, बस हो गया भजन। घट घट में हरि निहार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी संभाल लो, बस हो गया भजन। चलो हो गया भजन।
आप कह रही चाय बनाने का।